नमस्कार दोस्तों MCG ACADEMY ग्वालियर में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, आज है 1 सितंबर और आज से हमारी एकेडमिक क्लासेस शुरू होने वाली हैं इस चैनल पर। आप लोग यदि आरपीएफ वाले बच्चे हैं तो सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग MCG डिफेंस ACADEMY को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आप सभी को डिफेंस से रिलेटेड सारे ट्रेड टेस्ट, सारी परीक्षाओं की तैयारी करवाई जाएगी। साथ ही साथ यदि कोई भी फिजिकल होता है तो वहाँ पर आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिप्स दी जाएंगी। ये है आप लोगों का MCG ACADEMY ग्वालियर। तो इस पर आप लोगों को जो है एनटीपीसी, RRB और जेई और साथ ही साथ आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि आप लोगों का जो एग्जाम आने वाला है सीटीईटी का, उसके लिए स्पेशल क्लासेस आप लोगों को चैनल पर दी जा रही हैं। हर दिन डेली अपडेटेड आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से किया जाएगा। तो आज है 1 सितंबर और आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। हर दिन मैं आप लोगों के लिए 10 क्वेश्चन लेकर के आया करूँगा, जिनका एक्सप्लेनेशन भी मेरे द्वारा ही दिया जाएगा। साथ ही साथ एक साइंस का महत्वपूर्ण टॉपिक आप लोगों को दिया जाएगा, जिस पर आप लोगों को जो है मैं पर डे डिस्कशन करके दिखाऊंगा। यदि आप लोग इसके इच्छुक हों तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। आज मैंने सिर्फ 10 क्विज के क्वेश्चन लिए हैं, उनके बारे में हम चलना शुरू करते हैं। डेली अपडेटेड सबसे पहले आप लोगों को हमारा चैनल ही देगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सबसे पहला जो क्वेश्चन आप लोगों के सामने रखा है, क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, क्वेश्चन जो दिया गया है, दिल्ली सरकार द्वारा, दिल्ली सरकार द्वारा, दिल्ली सरकार द्वारा डीटीसी बसों में मुफ्त यात्रा की योजना को कब से लागू किए जाने की मंजूरी दी गई है? दिल्ली सरकार द्वारा डीटीसी बसों में मुफ्त यात्रा की योजना को कब से मंजूरी दिए जाने की मंजूरी दी गई है? तो डेट आप लोगों को दी गई है 29 अक्टूबर, 10 अक्टूबर, 20 सितंबर और 1 सितंबर। तो आप लोगों को इसमें से आंसर बताना है कौन सा इसमें से आप लोगों का राइट आंसर होगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। 29 अक्टूबर से जो है डीटीसी बसों द्वारा मुफ्त यात्रा की योजना जो है दिल्ली सरकार द्वारा शुरुआत कर दी गई है। दिल्ली परिवहन निगम डीटीसी और क्लस्टर बसों में महिलाओं को मुफ्त सफ़र की सुविधा आगामी 29 अक्टूबर से मिलने लगेगी। दिल्ली सरकार की कैबिनेट ने बसों में मुफ्त सफ़र को मंजूरी दे दी है। सरकार महिलाओं को बस में मुफ्त या सफ़र के दौरान सिंगल जर्नी बस पास जो है वो भी जारी करेगी। गुलाबी रंग के इस टोकन की वैल्यू 10 रुपये होगी, जिसका खर्च दिल्ली सरकार वहन करेगी। मीन सिर्फ 10 रुपये में दिल्ली सरकार की औरतें, लड़कियां एक जगह से दूसरी जगह तक बसों में जा सकती हैं, वो भी दिल्ली सरकार के खर्चे के आधार पर। मीन्स उसका खर्चा भी दिल्ली सरकार ही देगी। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, हाल ही में किस राज्य ने राज्य सचिवालय में जीन्स और टी शर्ट पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो आप लोगों को बताना है किस राज्य ने लगा दिया है। तो ऑप्शन आप लोगों का दिया गया है पश्चिम बंगाल, हरियाणा, राजस्थान और बिहार। तो इसमें जो आप लोगों का क्या राइट आंसर होने वाला है, इसमें जो आप लोगों का राइट आंसर होने वाला है वो क्या है, इसमें जो आप लोगों का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बिहार, इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। बात करते हैं बिहार सरकार ने सचिवालय में अधिकारियों और कर्मचारियों के जीन्स और टी शर्ट पहनकर आने पर रोक लगा दी है। नए निर्देश के अनुसार सरकारी अधिकारियों को अब केवल फॉर्मल ड्रेस, फॉर्मल ड्रेस का मतलब जानते हो, सादा शर्ट और सादा पैंट, फॉर्मल ड्रेस अगर पहनकर ही ऑफिस आना होगा।
सभी कर्मचारियों को सादे, आरामदायक और हल्के रंग के कपड़े पहनकर ऑफिस आने का निर्देश जारी किया गया है। ये निर्देश बहुत ही अच्छा है, हमारे भी मीन्स आगामी फ्यूचर में आप लोगों के लिए जितना भी हो सकता है महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट टू इंपॉर्टेंट हो सकता है। Jeans T shirt, lower T shirt, ये आप लोगों का ऑफिस का स्टाइल नहीं होता है और मैं लगातार देख रहा हूँ कि आप लोग कितना अच्छे से पढ़ रहे हो। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर लेकर के चलता हूँ। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, निम्नलिखित में से किस भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइंग कमांडर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है? तो आप लोगों को बताना है कि भारतीय जो एयरवेज है, भारतीय वायुसेना में पहली महिला फ्लाइट कमांडर कौन है। ऑप्शन आप लोगों को दिया गया है शालिजा धामी, नूतन अवस्थी, विभा नारंग और प्रिया सचदेव। तो आप लोगों को बताना है कि भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ है। तो ऑप्शन के अनुसार इसमें जो आप लोगों का राइट आंसर होने वाला option number A Shaliza Dhami, इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा क्या, शालिजा धामी। तो शालिजा धामी जो है भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनी हुई हैं। इसमें जो आप लोगों का एक्सप्लेनेशन के अनुसार बताया जा रहा है, भारतीय वायुसेना की विंग कमांडर ने फ्लाइट यूनिट की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनने का कीर्तिमान हासिल किया है। इन्होंने हिंडल स्थित वायुसेना के हवाई अड्डे में चेतक हेलीकॉप्टर यूनिट के फ्लाइट कमांडर का पदभार संभाला है और वे पंजाब के लुधियाना की रहने वाली हैं। तो ये क्वेश्चन आप लोगों की डिफेंस रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है, शालिजा धामी आप लोगों को याद जरूर रखना है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, भारत में पहली बार किस ऐतिहासिक स्मारक में बेबी फीडिंग रूम की सुविधा शुरू की गई है? तो किस ऐतिहासिक इमारत की बात कर रहे हैं दोस्तों, ऐतिहासिक इमारत के बारे में ऑप्शन आप लोगों को दिया गया कुतुब मीनार, ताजमहल, लाल किला और नाहरगढ़ का किला। तो आप लोगों ने ताजमहल का नाम तो सभी ने सुना ही होगा। तो ऑप्शन नंबर बी ताजमहल इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। ताजमहल में बेबी फीडिंग रूम की सुविधा शुरू की गई है। ताजमहल परिसर में एक वातानु-, वातानुकूलित बेबी फीडिंग रूम खोला गया है। भारत के किसी ऐतिहासिक स्मारक में ऐसी पहली बार किया गया है। ताजमहल में रोजाना औसतन बाईस हजार पर्यटक देखने आते हैं। बच्चे और माताओं को सुविधा देने के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, इसका शॉर्ट में हम क्या कहते हैं, एएसआई द्वारा पहल शुरुआत की गई। मैं आपको बता देना चाहूँगा ये बेबी फीडिंग क्या होता है। जब हम घर से बाहर जाते हैं तो माताओं को जो है स्तनपान में बच्चों को परेशानी होती है, इसके लिए जो ताजमहल में इस प्रकार की सुविधा सरकार द्वारा लागू की गई है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश में 5 सितंबर को आयोजित होने वाले ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की बैठक के मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है? ऑप्शन आप लोगों को दिया गया है नेपाल, रूस, जापान और बांग्लादेश। तो आप लोगों को पता होना चाहिए अभी प्रधानमंत्री मोदी जी 3 दिवसीय यात्रा पर भारत से बाहर निकले हुए हैं।
तो आप लोगों से पूछा गया है ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की बैठक के रूप में किस देश ने आमंत्रित किया है? तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर बी रूस आप लोगों का राइट आंसर होगा। आपको पता होना चाहिए रूस भारत का सबसे पुराना मित्र है, रूस भारत का सबसे पुराना मित्र है। तो इसके बारे में बता देना चाहूँगा, इस सम्मेलन के दौरान ही भारत और रूस के बीच द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन भी आयोजित किया जाएगा। ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की स्थापना रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा 2015 में की गई थी। कब की गई थी? 2015 में। तो राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की स्थापना 2015 में की गई थी। ये आप लोगों का क्वेश्चन बन सकता है। इस फोरम की बैठक प्रत्येक साल रूस के शहर व्लादिवोस्तोक में आयोजित किया जाता है। यह फोरम विश्व अर्थव्यवस्था के प्रमुख मुद्दों, क्षेत्रीय साथ साथ रूस और अन्य देशों के सामने वैश्विक चुनौतियों से निपटने हेतु एक मंच के रूप में कार्य करता है। ओके, तो ये किस जो है विभिन्न प्रकार की परेशानी यदि आती है एकीकरण और औद्योगिकरण को लेकर के, तो इसकी समस्याओं को निपटाने के लिए इसका निर्माण किया गया है। ठीक है, तो इसमें आप लोगों को कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। आगे मैं आपको लेकर के चलने वाला हूँ आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट जो आप लोगों का क्वेश्चन है, क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, हिमाचल प्रदेश के किस शहर में पर्यटन स्थल गुलाबा में 9000 फीट की ऊंचाई पर देश का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया। स्काई साइकिलिंग ट्रैक क्या होता है? छत पर जब हम जो स्काई साइकिलिंग के लिए बहुत ऊंची जगह से जब हम साइकिलिंग करते हैं ना, उसको स्काई साइकिलिंग कहते हैं। तो किस जगह पर बनाया गया ये आप लोगों को बताना है। मनाली, शिमला, धर्मशाला और कुल्लू। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कुल्लू मनाली जो है बहुत फेमस जगह है घूमने के लिए। तो मनाली ऑप्शन नंबर ए इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। अभी हिमाचल प्रदेश की सरकार ने इस ट्रैक की लंबाई साढ़े तीन सौ मीटर है, साढ़े तीन सौ मीटर का हाई हीट बहुत ऊंचा जो है ट्रैक बनाया गया है। अक्टूबर से पहले सप्ताह में आम जनता के लिए इसे खोल दिया जाएगा। यह ट्रैक अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण खेल संस्थान मनाली के निदेशक कर्नल नीरज राणा की देखरेख में बनाया जा रहा है। स्काई साइकिलिंग ट्रैक से सरकारी राजस्व को भी बहुत मजबूती मिलेगी। इस ट्रैक से सैलानियों को भी साहसिक गतिविधियों में भाग लेने का मौका मिलेगा। बिल्कुल साहसिक होगा जब तुम 900 फीट ऊंची किसी इमारत से यदि नीचे की ओर साइकिल चलाते हो, 900 फीट में आपकी आंखें झुक जाएंगी। 900 फीट बहुत ऊंचाई होता है और शायद साढ़े तीन सौ मीटर 9000 फीट, क्षमा चाहता हूँ, 9000 फीट ऊंचाई है। 9000 फीट बहुत ज़्यादा होती है। और साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है, साढ़े तीन सौ मीटर इसकी लंबाई है। और कहाँ बनाया गया है? मनाली में, हिमाचल प्रदेश की सरकार के द्वारा इसे बनाया गया है। तो ये आप लोगों का आज का क्वेश्चन था। इसी के साथ अगले क्वेश्चन के चलते हैं। तो ऑप्शन क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, एनआरसी सूची में नाम शामिल ना होने की शिकायत करने के लिए असम में कितने विदेशी न्यायाधिकरण मीन्स फॉरेनर ट्रिब्यूनल्स बनाए गए हैं? तो ऑप्शन है आप लोगों का दो सौ, साढ़े चार सौ, आठ सौ अस्सी एंड वन थाउजेंड, एक हज़ार।
तो इसमें जो आप लोगों का राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर डी, इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। केंद्र सरकार की सहायता से असम में विदेशियों की सहायता के लिए एक हज़ार विदेशी न्यायाधिकरण की स्थापना जो है फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल्स की स्थापना की गई है। बात करें राष्ट्रीय नागरिक पंजीकरण एनआरसी का प्रकाशन 31 अगस्त को किया जाएगा। जिन लोगों के नाम अंतिम एनआरसी में नहीं है वे इस बारे में इन न्यायाधिकरण को जो है गुहार लगा सकते हैं। इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का जो आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, निम्न में से विश्व का पहला देश कौन सा है जिसने नाविकों के फेशियल बायोमेट्रिक डेटा का संग्रहण कर बायोमेट्रिक नाविक पहचान दस्तावेज बी एस I D जारी किया है? तो ऑप्शन है आप लोगों का भूटान, चीन, भारत और पाकिस्तान। तो इसमें भारत आप लोगों का राइट आंसर होगा। हाँ, इंडिया ने ही ये सब जारी किया है। नया पहचान पत्र बायोमेट्रिक नाविक पहचान दस्तावेज पर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के समझौता संख्या 185 के अनुरूप भारत ने अक्टूबर 2015 में इस समझौते पर सहमति व्यक्त की थी। डेटा संग्रहण के दौरान चेहरे को पासपोर्ट आकार के फोटो के साथ मिलान किया जाता है। इसके लिए फोटो मिलान सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाएगा। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला आप लोगों से क्या कहता है, संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री ने कितने राज्यों के 517 स्थानीय निकायों के लिए राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण हेतु एक एकीकृत अनापत्ति प्रमाण पत्र एनओसी ऑनलाइन आवेदन प्रसंस्करण प्रणाली लॉन्च की गई है? तो ऑप्शन है आप लोगों का सात, आठ, दस और छः। तो आप लोगों को बताना है कितने राज्यों के 517 मीन्स राज्यों की संख्या बतानी है। तो ये राज्य जो होने वाला है छह राज्य हैं। ऑप्शन नंबर डी इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। ऑनलाइन आवेदन प्रसंस्करण प्रणाली को सितंबर 2015 में राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण द्वारा लॉन्च किया गया था और यह प्रणाली दिल्ली में केवल पाँच शहरी स्थानीय निकायों और मुंबई में एक नागरिक निकाय द्वारा समिति है। इस सुविधा का विस्तार जो है छः और राज्यों, जो छह राज्य कौन कौन से हैं आप लोगों का भाग्यशाली अपना मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और हरियाणा, पंजाब, झारखंड और तेलंगाना इसमें सम्मिलित किए गए हैं। यह सिस्टम ऑनलाइन तरीके से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा संरक्षित स्मारकों के निषिद्ध और विनियमित क्षेत्रों में जो है निर्माण संबंधी कार्यों में अनापत्ति प्रमाण पत्र देने की प्रक्रिया को स्वचालित करता है, जिससे क्या होता है हमारे देश में जितने भी टूरिज्म प्लेस हैं उन पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलना चाहूँगा। तो अगला जो क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है डिफेंस की दृष्टि से, हाल ही में किस देश ने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? ऑप्शन आप लोगों का दिया गया है नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश और भूटान। तो इसमें जो आप लोगों का राइट आंसर होने वाला है पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर बीस में आप लोगों का राइट आंसर होगा। ये मिसाइल 290 किलोमीटर तक मार कर सकता है। इस मिसाइल का परीक्षण कराची के पास सोन मियान, कराची के पास एक शहर है सोन मियान उड़ान परीक्षण रेंज में किया गया था और ये मिसाइल जो है 700 किलोग्राम विस्फोटक को अपने साथ ले जा सकती है।
यह मिसाइल विभिन्न तरह के हथियारों को ले जाने में भी सक्षम है। बैलिस्टिक मिसाइलों का आकार बहुत बड़ा होता है, इसी कारण इनका उपयोग हम युद्ध क्षेत्र में विशेष युद्ध के लिए किया जाता है। इसी के साथ आज आप लोगों का 1 सितंबर का करंट अफेयर समाप्त होता है। आगे आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताना है कि आप लोग साइंस का टॉपिक लेना चाहते हो क्या। यदि लेना चाहते हो तो हर दिन एक महत्वपूर्ण साइंस का टॉपिक मैं आप लोगों को RRB के जब तक पेपर होते हैं, जब तक मैं आप लोगों के लिए पर डे प्रतिदिन किसी एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर जो है चर्चा किया करूंगा, उससे रिलेटेड 5 क्वेश्चन भी करवाया करूंगा। यदि आप इंटरेस्टेड हो तो बताइएगा, और फिर भी आप लोगों को पता होना चाहिए RRB की क्लास है रेगुलर आप लोगों के लिए चैनल पर उपलब्ध हैं। यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप क्या चाहते हो। धन्यवाद दोस्तों।